Madhya pradesh की पांच बड़ी खबरें। Ujjain में corona की बढ़ते प्रकोप के साथ लगातार ऑक्सीजन की कमी बढ़ती जा रही है, जिसे देखते हुए कांग्रेस विधायक महेश परमार और अन्य कांग्रेसियों ने Ujjain के कोविड सेंटर बनाए गए माधवनगर अस्पताल को बीस ऑक्सीजन कंस्ट्रक्शन मशीन भेंट की। इसी के साथ कांग्रेस विधायक महेश परमार ने शहर के नागरिकों से भी संकट की घड़ी में आगे आकर मौत से लड़ रहे मरीजों की सहायता करने की अपील की है। इसके अलावा कांग्रेस नेता सुरेंद्र मरमट और अनिल धवन ने भी अपनी तरफ से दो मशीनें भेंट की हैं। वहीं Ujjain का बैरवा समाज भी अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए ऑक्सीजन मशीनें जुटा रहा है। बैरवा समाज ने भी बीस मशीनें देने का लक्ष्य बनाया है। indore में corona संक्रमण को देखते हुए लगाया corona curfew शराब दुकानों पर बेअसर दिखाई दे रहा है। indore के टीचिंग ग्राउंड के सामने देसी शराब की दुकान पर शराबियों का मेला लगता दिखाई दे रहा है। indore में एक तरफ corona के बढ़ते मामलों के चलते हालात काफी गंभीर बने हुए हैं। लोग अपने कामों को छोड़ corona curfew का पालन करते हुए घरों पर बैठे हैं। वहीं दूसरी तरफ शराब दुकानों पर लगने वाली ये भीड़ corona से होने वाली तबाही को आमंत्रण दे रही है। Ujjain में पुलिस विभाग ने बढ़ते corona संक्रमण को देखते हुए भैरवगढ़ क्षेत्र में पचास बेड का आइसोलेशन सेंटर तैयार किया है। संक्रमित पुलिसकर्मियों को इसी आइसोलेशन सेंटर में रखा जाएगा। बता दें कि Ujjain में लगातार पुलिसकर्मी भी corona की चपेट में आ रहे थे। इसी को देखते हुए ये कदम उठाया गया है। इसी के साथ Ujjain एस पी सत्येंद्र कुमार शुक्ला ने जानकारी देते हुए बताया कि नौ सौ पचास पुलिसकर्मियों के corona टेस्ट कराए जा चुके हैं, जिनमें से अट्ठाईस पुलिसकर्मी corona पॉजिटिव पाए गए हैं। indore सांसद शंकर लालवानी ने स्वयं के कार्यालय पर फ्रंटलाइन वॉरियर्स के साथ बैठक कर corona महामारी में बेहतर रूप से कार्य करने की चर्चा की। इस बैठक में सुझाव लेकर कार्यप्रणाली तैयार की गई है। साथ ही महामारी का फायदा उठाकर अपनी जेब भरने वालों पर सख्त कार्रवाई करने की बात कही है। agar malwa में भी corona के बढ़ते मामलों को देखते हुए corona curfew लगाया गया है। ये corona curfew छह अप्रैल की सुबह छह बजे से लागू हुआ है, जो तेईस अप्रैल की सुबह छह बजे तक लागू रहेगा। इस corona curfew का अभी तक काफी सख्ती से पालन होता दिखाई दिया है। आगर जिले में लोग corona curfew का पालन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लगातार तीसरे दिन भी आगर की व्यस्त सड़कें सुनसान नजर आई।